हेलो फ्रेंट्स केसे हैं आप लोग आज में आप लोग एक फ्री वीडियो एडिटिंग एप के पार्में बताने वाला हूँ जिसके अंदर बहुत सारी फिचर्स दी गई है और इसमें वाटरमार्क भी नहीं आता तो फ्रेंट्स यह है वीडियो एडिटर सबसे पहले तो यहां बहुत सारी फ्रेम रिशु में आप वीडियो को एडिट कर पाऊगे इसमें सभी बेसिक एडिटिंग टूल्स लाइक स्प्लीट, ट्रीम, वॉल्यूम एडिज़स्ट, क्रॉप, रोटीट, फ्लीप, रिवर्स यह सब मिल जाते हैं जो कि सभी एप्स में होती है तो इनके उपर हम बात नहीं करेंगे हम अधर फिज़स के बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं फर्स फिचर हैं यहाँ फिल्टर्स और सच में यहाँ पर बहुत सारी फिल्टर्स दी गई है आप इंटेंसिटी यहाँ पर एडज़स्ट कर पाऊगे साथ में exposure, hue, contrast, brightness, situation, vanity, sharpness सब कुछ कोंट्रोल कर सकते हो और साज बताऊं तो इतने options तो पेड़ एप्स में भी नहीं होते देन आते हैं मेरे फिल्टर फिचर पे speed यहाँ करप editing का option देखने को मिल जाता है इस free video editing एप के अंदर अगर आपको कुछ भी cinematic editing करनी है तो आप कर पाऊगे लाइक आप video की अलग अलग part को अपनी हिसाब से जितना चाहें उतना slow और fast कर पाऊगे मतलब यह feature search में amazing है यहाँ पर कुछ presets भी दी गई है और हाँ regular normal editing भी आप कर सकते हो जैसे कि दूसरे video editors के अंदर होता है तो अगर आपको video की speed के साथ play करके एक cinematic video create करना है तो आप इस corp editing का use कर सकते हो सच में बहुत ही कमाल का है यहाँ पर video से audio को extract करने का option भी देखने को मिल जाता है और उस audio की volume adjust और audio को split वगरा भी आप कर सकते हो साथ में यहाँ पर bits का option देखने को मिल जाता है तो अगर आपको bits change के recording video को edit करना है तो यहाँ पर आप कर सकते हो जहाँ पर bits change होता है वहाँ पर आप mark करके video को split करके वहाँ पर transitions और अलग-अलग effects add कर सकते हो जिससे video और भी interesting बन जाता है transitions के बात करें तो यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग transitions दी गई है तो यहाँ पर आप दो वीडियो के बीच में बहुत सारे अलग-अलग transitions को add कर सकते हो साथ में यहाँ पर effects के अंदर बहुत सारी effects भी दी गई है जो कि आपको एक अच्छी video create करने में help कर सकता है अगर हम वीडियो के उपर टैप कोते हैं तो यहाँ पर duplicate, keyframe और replace का option देखने को मिल जाता है keyframe और replace यह दोनों बहुत ही useful features हैं layers के बात करें तो आप multiple layers of audio, text, pictures and videos add कर पाओगे PIP याने picture in picture के लिए intro और outro animation यहाँ पर आप set कर सकते हो keyframe का option यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो आप overlay को यहाँ पर motion दे पाओगे आप keyframe option पर जाके उस picture यहाँ पर text को screen में जहाँ जहाँ पर drag करोगे वो motion capture हो जाएगा और वो picture उस motion को follow करेगा और यह option जो है यह text layer के लिए भी है और जो भी आप layer add करते हो picture वीडियो उसके लिए भी speed effects जैसे features यहाँ पर दी गई है और साथ में यहाँ पर chroma feature भी देखने को मिल जाता है मतलब आप यहाँ पर green screen editing कर सकते हो यहाँ पर जो है आप वीडियो की background को remove कर पाओगे साथ में split, blending, flip, mirror effect जैसे features भी यहाँ पर मिल जाते है other features की बात करो तो वीडियो को आप preach कर पाओगे और यहाँ पर zoom के अंदर different motion effects दी गई है जिसे हम pen effect भी कहते हैं export option में forget तक के output resolution है और भाई यहाँ पर apps और bit rate भी आप set कर सकते हो output के लिए मतलब यह app सच में बहुत ही amazing है मैंने तो किसी भी pre video editing app के अंदर apps और bit rate का option नहीं देखा तो friends यह ता भी हैन video editor I hope कि आप कोई video पसंद आया होगा और अच्छा ना तो वीडियो को like करो और share करो और इसे ही और interesting videos के लिए channel को subscribe करो और बहले को प्रेस कुना बिल्कुल भी मत बोलना thank you for watching this video and keep smiling this is John Suman signing out